नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राना_प्रताप_राय, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है MontairFxTablet। MontairFxTablet जिसमें पाया जाता है लिवोसिट्रिजिन 10 एम जी और फेक्सोफेनाडिन 120 एम जी। ये दोनों दवाओं का जो कॉम्बिनेशन है ये मिल करके जो MontairFxTablet है इसको एक दमा, एलर्जी, राइनाइटिस, सांस लेने में दिक्कत, बंद नाक आदि से जुड़ी जो समस्या है इसको दूर करने वाला एक ऐसा टैबलेट बना देता है जो कि आ, मार्केट में बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है और आ, इसका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करना चाहिए। लेकिन इसके बारे में कुछ ज़रूरी बातें जिसके बारे में मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ, तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। इसमें दो दवाओं का कॉम्बिनेशन है, MontelukastFexofenadine और फेक्सोफेनाडिन। MontelukastFexofenadine क्या है? MontelukastFexofenadine एक प्रकार का एलर्जिक राइनाइटिस को दूर करने वाला मेडिसिन है। जब फेफड़ों तथा सांस नाली में ल्यूकोट्राइन नामक केमिकल का सिक्रेशन होता है तो उस समय सांस लेने में दिक्कत होती है। तो जो MontelukastFexofenadine है ये एंटी ल्यूकोट्राइन का काम करता है और इसको लेने से जो ल्यूकोट्राइन नामक केमिकल है उसका सिक्रेशन नहीं होता है, जिसकी वजह से सांस लेने संबंधी जो दिक्कत है वो एकदम से ठीक हो जाता है। सांस नाली में जो ब्लॉकेज होता है, सूजन होता है, वो घट जाता है, जिसकी वजह से हम आसानी से ब्रीदिंग कर सकते हैं, सांस लेने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं रहती है। फेक्सोफेनाडिन क्या है? फेक्सोफेनाडिन एक प्रकार का एन्टी-एलर्जीक है। एन्टी-एलर्जीक के बारे में आप जानते होंगे, जैसे कि सिट्रिजिन है, लिवोसिट्रिजिन है, क्लोरफेनिरामाइन है, हाइड्रोक्सीजिन है, ये सभी एन्टी-एलर्जीक मेडिसिन हैं। लेकिन खास बात यह है कि जो फेक्सोफेनाडिन है ये भी एक प्रकार का एन्टी-एलर्जीक है, लेकिन इससे किसी प्रकार की जो सुस्ती और नींद ज़्यादा आने की जो समस्या है वो इससे नहीं होती है। ये एक प्रकार का नॉन सेडेटिव एन्टी-एलर्जीक है और इसका इस्तेमाल आ, उन सभी पेशेंट्स के लिए किया जाता है जैसे कि जो भी आ, व्यक्ति ड्राइविंग करते हैं या फिर जिनको अधिक कंसंट्रेट रहना पड़ता है, तो इस प्रकार के लोगों को अगर एना एंटी एलर्जी की आवश्यकता हो तो उस समय फेक्सोफेनाडिन दिया जाता है, क्योंकि इससे किसी भी प्रकार की नींद या सुस्ती नहीं आती है। तो ये जो दोनों मेडिसिन्स है, मोंटेल्यूकास्ट और फेक्सोफेनाडिन है, ये दोनों ही दवा MontairFx में होने की वजह से इसका इस्तेमाल आप आसानी से पेशेंट के ऊपर कर सकते हैं। लेकिन इससे जो नींद, सुस्ती, कमजोरी आने की जो समस्या है वो नहीं होती है। कई बार ऐसा होता है कि जो एंटी एलर्जिक है, एंटीहिस्टामिन है, उसका इस्तेमाल पेशेंट के ऊपर करने से उनको बहुत ज़्यादा कमजोरी आती है, उनको नशा सा होता है। तो ये आप दे सकते हैं उस समय। हालांकि ये थोड़ा महंगा है, लेकिन ये काफ़ी सेफ माना जाता है और सभी उम्र के लोग, लोगों को ये दिया जा सकता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसका एक टैबलेट रात को सोते समय भोजन के बाद में देना चाहिए। बहुत छोटे बच्चे इसको नहीं ले सकते, लेकिन जो आ, आठ से दस साल के बच्चे हैं उनको इसका हाफ टैबलेट दिया जा सकता है, ज़रूरत होने पर डॉक्टर की सलाह से। अगर इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो ये मेडिसिन बहुत ही सेफ माना जाता है, फिर भी इससे उल्टी, उबकाई, गैस, अपच, कमजोरी ये हो सकता है। कई बार आ, पेट भी ख़राब हो जाता है, दस्त आदि भी हो सकता है। तो ये टैबलेट बहुत ही सेफ़ है, इसको लेना भी बहुत आसान है और इसको लेने से कोई दिक्कत भी नहीं होती है। बहुत अच्छा एंटी एलर्जिक है। इसका इस्तेमाल किसी भी प्रकार का एलर्जिक और सांस लेने संबंधी दिक्कत है, आँख में किसी भी प्रकार का लालपन, पानी आना हो, नाक बंद होना हो, छींक आना हो, अत्यधिक खांसी हो रही है एलर्जी की वजह से, तो उस समय दे सकते हैं। तो ये टैबलेट आ, बहुत ही सेफ़ है। आ, इसका इस्तेमाल बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, प्रेग्नेंट लेडीज़, डायबिटिक पेशेंट सभी को ये दिया जा सकता है। तो MontairFxTablet जो कि सिप्ला लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है, उसके बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस करना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।